हाय एवरीवन, आज हम बनाएँगे पुदीने का शरबत। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक जार लेंगे, इसमें डालेंगे आधा कप पुदीना पत्ता। पुदीना पत्ता को हमने अच्छी तरह से साफ कर लिया है। अब इसमें डाल देंगे चार चम्मच चीनी, दो चम्मच नींबू का रस डाल देंगे, छः से सात आइस क्यूब डाल देंगे और आधा कप पानी डाल देंगे। अब इसे पीस लेंगे। तो देखिए इसे हमने पीस लिया है। अब हम एक बाउल लेंगे और बाउल में एक छलनी की सहायता से इसे हम छान लेंगे। तो देखिए इसे हमने छान लिया है। अब इसमें डाल देंगे एक गिलास पानी। अब इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो इसे हमने अच्छी तरह से मिला लिया है। अब हम इसे ग्लास में सर्व कर लेंगे। ये शरबत पीने में बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। ये शरबत स्किन के लिए भी बहुत लाभदायक होता है। अब इसमें चार से पाँच आइस क्यूब डाल देंगे, एक नींबू का स्लाइस डाल देंगे और पुदीना पत्ता डाल देंगे और गार्निश के लिए नींबू को इस तरह से ग्लास में लगा देंगे। तो लीजिए पुदीना का ठंडा ठंडा शरबत बनकर तैयार है। तो आप भी इस तरह से शरबत बनाकर ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट करके बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।